जटका समाजवादी पार्टी के लिए जरूर देखिए इस बीचे एक और बड़ी ख़बर सामने आ गई है राजसाबा चुनाव को लेकर शिफपाल यादव उनका भी बयान सामने आया है शिफपाल यादव कह रहे हैं चुनाव में बीजेपी ने खरीद फरोक्त की है खरीद फरोक्त करिये हैं भारीद लोग कंत्र की सभी मर्यादाओं का बाती जनता बाती ने बुलंगान पिया और देखिए कुमार गौरव लगतार मारसाथ बने हुए हैं दिली से कुमार गौरव सीथे तोर पर बहुत सपश्च तौर पे सही कह रहे मानस कि ये जो पूरे स्ट्रेटेजी है ये रणिती है ये पठकता बहुत पहले लिखी जा चुकी थी जब संजर सेट का नाम उजागर हुआ था आठवे कैंडिडेट के तौर पर देखे जाहिर सी बात है जब जितना आपका कोटा होता है राजसभा के सांसदों की उससे जादा अगर आप उमिदवार उतारते तो इसका सिधा मैसेज है कि आपने कुछ गुणा गरित बैठाया है विपक्स में विपक्स के या जो आपके सामने विरोधी पार्टी का है उ कुछ न कुछ क्रॉस वोटिंग होगी वहीं हिमाचल प्रदेश में मातर एक सीट जेपी नडडा की खाली हुई थी वो गुजरात से राजसभा सांसद बनकर आये लेकिन बीजेपी ने वहां से भी कॉंग्रेस के उमिदवार के खिलाप एक और उमिदवार महाजन को उतार कि कहीं न कहीं कुछ खिचरी पकड़ाई है कई जगों पर आपको सफलता मिलती है जैसे हिमाचल प्रदेश की भी बात आ रही है कि वहां भी क्रॉस बोटिंग हुई है अगर कॉंग्रेस की सरकार रहते हुए अगर बीजेपी का कैंड्रियेट जीत जाए या टैली 34-34 अरस के साथ जा रहे हैं या समाजवादी पार्टी की बात देखिए वहां से भी विधायक क्रॉस वोटिंग कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है यह सवाल विपक्ष पर जरूर उठता है और 2024 से पहले जो लोकसभा चुनाव का एलान होना है उससे पहले इंडिया गठवंधन में ज जोर है उसके जो मुखिया है वह अपने विधायकों को नहीं सम्भाल पा रहे हैं उसी तरह हिमाचल प्रदेश में क्रॉस वोटिंग हो रही है हुई है और वहां भी एक मैसेज जाएगा यह कॉंग्रेस वहां सरकार में है लेकिन विधायक मुख मंत्री या प्रदेश सद् में एक मैसेज जाए कि विपक्ष में एक जुटता नहीं है नहीं इंडिया गठवन्धन के तौर पर एक जुटता थी क्योंकि कई सारे दल छोड़ कर चले गए कुछ दल है उनका अभी पूरा मामला सेट नहीं हो पाया है कि कौन कितने सीट पे लड़ेगा वहीं पार्टी